Hey everyone welcome back to Rashmi Singh vlogs कैसे हैं आप सभी? तो यार आप लोगों की रिक्वेस्ट में मैंने स्टार्ट कर दिया mayaka vlog बनाना। तो ये है मेरे सुबह सुबह का टाइम मैं अभी सो के उठी हूँ। थोड़ा सा लेट ही उठ रहे हैं मायके में, क्योंकि ना रात को बहुत लेट हो जा रहा है सोने में, हम बात ही करते रहते जाते हैं और यहाँ बिल्कुल ही पता नहीं चलता you know कि टाइम कब से बीत रहा है, कब बीत रहा है। ये देखिए महाराज जी को एक बार उठ चुका है सो के, फिर मेरी गोद में जब तक नहीं सोएगा इसकी नींद जो है ना नहीं खुल सकती है। तो बस यहाँ पे मैं गुग्गू को उठा रही थी और ख़ुद भी उठ चुकी थी। अब मैं धीरे धीरे दिखाती हूँ आपको कि कैसा गया आज का हमारा दिन। तो प्लीज़ यार अगर वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर लो सब्सक्राइब और शेयर किया करो, क्योंकि हम भी हैं किडनी रेस्पेंट जो कि शेयर करते हैं आपसे अपनी जर्नी के बारे में, ट्रांसप्लांट के बाद मेरी लाइफ के बारे में, मैं ट्रैवल कैसे करती हूँ, कहाँ करती हूँ, कैसे नहीं करती, क्या प्रिकॉशंस लेती हूँ, सारा कुछ। तो ये है था मेरी दादी का रूम और ये मेरे दादाजी और ये देखिए मेरे दादाजी और दादी की फ़ोटो। मैंने अपने दादाजी को नहीं देखा यार, मेरे बहुत से पहले वो एक्सपायर कर गए थे। और मेरी दादी तो हैं। फिर ये है हमारा बाहर का रूम, मतलब हमारा हाउस दो में सेपरेटेड है, बहुत बड़ा ही है हमारा घर ये। ये मेरे बड़े पापा हैं जो कि कोविड टाइम में एक्सपायर कर गए थे। तो काफ़ी लोग भी you know चले गए धीरे धीरे। मैं चार साल बाद आई घर में और कोविड के टाइम में बहुत लोग एक्सपायर हो चुके थे मेरे अगल बगल। ये जो सामने दिख रहा है आपको, ये है मेरे बाबा के टाइम का है, जैसे उसमें गाय के लिए चारा वगैरह जो रखे रहते हैं ना, वो सब रखे रहते थे। और ये बाहर का सीन है हमारे ऊपर सूरज भगवान तो आजकल मत ही पूछो, आठ बजे सात बजे से क्या वो गोले लग रहे हैं, आग के गोले लग रहे हैं, मतलब इतनी गर्मी इतनी गर्मी। लेकिन thanks God की जो हरियाली है ना, आय हाय, उसकी वजह से थोड़ी राहत लगती है। ये देखो पके आम यार, पेड़ पे जो आम लग, क्या मज़े लगते हैं देख के। गुग्गू तो बिल्कुल you know इतना ज़्यादा इसका मन लग रहा है कि ये मैमो मैंगो ट्री है और ये मेरा भतीजा है, सो ही सो क्यूट। मैंने इसको बहुत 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 ज़्यादा प्यार किया। ये जब छोटा था तो मेरी शादी भी नहीं हुई थी। और ये मेरी बहन है, सबसे शर्मीली वाली बहन है। ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही थी <laughs> और उसका कहना था यार क्यों रिकॉर्ड कर रही हो मेरा, तुम बिल्कुल रिकॉर्ड मत करो मेरी video. And it's so funny. Morning का ही टाइम है, सब ब्रश करके आ गए। ये देखिए हमारी भाभी यहाँ तैयारी कर रही थी pasta का। वो pasta अपने डिज़ाइन में बना रहे थे, अपने स्टाइल में बना रहे थे। और यहाँ पे pasta रेडी भी हो गया है उनका। फिर सर्विंग के लिए वो बस प्लेट्स निकाल रहे हैं। मैं भी नहा के आ चुकी हूँ, सारे नहा लिए थे। उसके बाद से हम ब्रेकफास्ट किए। तो आज का ब्रेकफास्ट ये हमारे भाभी की तरफ से जो है pasta था। मेरी बहन भाग के खा रही थी और मेरी भाभी जो है अब झाड़ू लगाने लगी थी। तो उन लोगों का कहना है कि आप सारे कुछ रिकॉर्ड कर रहे हो। मैंने कहा यार क्या हो जाएगा, कुछ नहीं होता, ये family vlog डाल रही हूँ मैं, तो इतना कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। और फिर उसके बाद से हंसी मजाक हो रही थी उसी में। तो you know I think आप लोग भी माइंड नहीं करो कि मैं ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड कर रही हूँ ना, क्योंकि फ़नी टाइम्स होते हैं, फ़नी चीज़ें होती हैं, फिर ये चीज़ें दोबारा थोड़ी मिलती हैं। फिर हम अपने डेली लाइफ में ही बिज़ी हो जाते हैं। फिर मैंने भी टेस्ट किया pasta लेके and really it was yummy.
मतलब काफ़ी टाइम बाद you know जब दूसरे का हाथ का खाओ तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है यार, खुद के हाथ से बनाते बनाते भी हम बोर हो जाते हैं। And really it was yummy बहुत ज़्यादा बट भाभी ने दे दिया था। pasta खाने के बाद मैं थोड़ा सा फिर बाहर आई you know जगह ढूंढती रहती हूँ मैं रील्स बनाने का एंड ऑल। ये हरियाली कितनी अच्छी है ना, आप खुद देखो। हमारा घर बहुत बड़ा है यहाँ का, मेरे ससुराल में भी जो गोरखपुर में घर था वो भी बहुत बड़ा था। तो बड़े बड़े घर से अब हम लोग नोएडा रहते हैं फ्लैट्स में। तो you know comparison आप लोगों को भी पता चल जाता है यार फ्लैट कितना भी four B H K five B H K हो यार, लेकिन जो घर की बात होती है वो तो होती है।
क्या हो रहा है यहाँ पे?
और ये देखो क्यूटी पाइज मेरे पढ़ाई कर रहे थे यहाँ पे, और भतीजा मेरा भतीजी और ये मेरा गुग्गू था।
आरव तुमने क्या पढ़ाई की? क्यों? राइटिंग लिखा था भैया पता है आपको?
तो इन तीनों मस्ती करते रहते हैं यहाँ पे।
कुछ नहीं लिखा था।
मैं आती हूँ इन लोगों को थोड़ा बहुत क्वेश्चंस you know questions रहते हैं तो बुआ ये क्या होता है क्या नहीं होता है मैं बता देती हूँ, अपने बच्चे को भी पढ़ा लेती हूँ थोड़ा बहुत पढ़ा के।
मैं आई थी तो मैंने देखा था।
ये देखिए हवा किस स्पीड से हवा चल रही है, मतलब मैं क्या बताऊँ। ये जो गुजरात में I think तूफ़ान आने वाला है उसके साइड इफ़ेक्ट है या क्या है पता नहीं चल रहा है। बहुत गर्म हवा और बहुत तेज़ वाली हवा, आप देखिए स्पीड ही देखिए हवा का। तो यहाँ पे सारे कुछ है ना, बहुत सारी चीज़ें बदल गई हैं, कुछ चीज़ें you know renovate होने के लिए हैं। अभी हमारा भी जो घर है रेनोवेशन पे होगा, इन दिवाली I think ये रेनोवेट होगा, क्योंकि बहुत बड़ा घर है, पूरी जॉइंट फैमिली का ही है। ये हम लोग जॉइंट फैमिली में ही रहते थे, चाचा चाची सारे लोग रहते थे। और उसके बाद से you know painting हुआ शादी के टाइम में, कज़न्स के शादी में टाइम में पेंटिंग हुआ, उसके बाद से नहीं हुआ। तो रेनोवेशन के लिए ना एक आदमी के लिए पॉसिबल भी नहीं है, क्योंकि इतना बड़ा घर है, प्लस फाइनेंशियल भी बहुत ज़्यादा, इसमें चार पाँच लाख तो आराम से लगने वाले हैं। फिर यहाँ पे शाम का टाइम हो चुका था, वहाँ भी चाय हमने चाय पी ली थी, क्योंकि हमें जाना था बगल वाले नो बाबा के घर पे थोड़ा सा घूमने के लिए, और वहाँ भी चाय पी ली थी तो हमने मस्ती कर ली थोड़ी सी। ये देखिए गुग्गू फेवरेट टाइम इस टाइम साइकिलिंग करके आता है बाहर से मेरे भतीजे के साथ, और दोनों बहुत मस्ती करते हैं। यहाँ पे मेरी बहन रेडी हो चुकी थी। मैं जब भी कैमरा उसके पास लेके जाती हूँ इतना शर्माती है वो, इतना शर्माती है, वो है मेरे से बड़ी पर लगती है छोटी। यहाँ मैं भी रेडी हो चुकी थी जाने के लिए। आप लोग भी करते होगे राइट, मायका आते होगे तो थोड़ा सा जो खास लोग हैं आपके अगल बगल में उनके घर जाते होगे। मेरे तो पहले ही प्रिकॉशन है भाई, ज़्यादा ये नहीं करना, ज़्यादा ऐसा नहीं खाना पीना है, ऐसा वो नहीं खाना है। <laughs> बट हम बस मिलने चले जाते हैं, सबसे बहुत अच्छा लगता है। तो ये हमारे बड़े पापा का घर है, बगल में ही है, तो हम वहाँ गए थे। वहाँ पे भाभी हैं, वहाँ पे बहुत सारी भाभियाँ भी हैं। तो काफ़ी टाइम बाद आई तो मैं मम्मी को लेके हम लोग चले जाते हैं ना, मम्मी भी रहती है तो सही लगता है साथ में क्या बात करना है क्या नहीं करना है। तो ये देखिए वो लोग बात करें तो मैं चुपके से वीडियो बना ली थी। तो गाइस बताइएगा ये व्लॉग कैसा लगा। फिलहाल आज की मेरी वीडियो में जो अपलोड करूँगी कल एडिटिंग करूँगी। प्लीज़ यार do like comment and subscribe my channel. और जल्दी ही से मैं mayaka vlog फिनिश करके फिर बनाती हूँ आपको क्रेटिन related and everything. Thank you, bye bye.